सुप्रिया, शुरुआत आपसे। चीनी पैसे पर आप दुष्प्रचार करती हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग का हिस्सा हैं, देश विरोधी ताकतों को सहयोग और समर्थन देती है Congress पार्टी और राहुल गांधी। सीधा आरोप लगा रही है BJP.
आपको मेरा नमस्कार। और अव्वल तो मैं इस बेवकूफी की दलील का Bharatiya Janata Party की जवाब भी देना जरूरी नहीं समझती हूं, और इसलिए जरूरी नहीं समझती हूं संदीप जी क्योंकि तीन महीने से मणिपुर जल रहा है, सरकार के पास उसके लिए बोलने के लिए वक्त नहीं है। प्रधानमंत्री भागे भागे फिर रहे हैं, सदन में मुंह नहीं दिखा रहे हैं। कल जब बहस शुरू हो रही है तो Bharatiya Janata Party इस तरह की उल जलूल आक्षेप लगाएगी। असलियत यह है कि साढ़े नौ साल से सत्ता में आप हैं, और असलियत यह भी है कि यथावत स्थिति अप्रैल 2020 की तीन साढ़े तीन साल होने को आ गया, हम बना नहीं पाए हैं अपने लद्दाख के बॉर्डर पे। असलियत यह है कि अपने पेट्रोलिंग पॉइंट्स को हमने बफर जोन में कन्वर्ट कर दिया है, पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 13, 14, 15 और 16। असलियत यह है कि चीन के साथ हमारा ट्रेड डेफिसिट 100 बिलियन डॉलर का है। असलियत यह है कि चीन को हमने तीन साल लगातार अपना ट्रेडिंग पार्टनर सबसे बड़ा बनाए रखा, यह 20 जाबाजों की शहादत है। और असलियत यह है कि लाल आंख दिखाने के बजाय लाल शर्ट पहनकर प्रधानमंत्री चीन के राष्ट्रपति का अभिवादन करते हैं जब गलवान की शहादत के बाद पहली बार मिलते हैं। झूले पे पींगे झूकना झूलना वो अलग बात है। असलियत यह है कि तीन महीने से मणिपुर जल रहा है, वहां पर महिलाएं और बच्चे झुलस रहे हैं, 160 व्यक्तियों की मौत हो चुकी है और परसों छह लोग और झुलसे हैं। और सरकार के पास अगर 78 दिन के बाद वो भयावह वीडियो ना आया होता जिसने रोंगटे खड़े कर दिए, तो प्रधानमंत्री ने मणिपुर के ऊपर वो 36 सेकंड भी ना बोले होते जो उनको बहुत पहले बोल देने चाहिए थे।
पर जो सवाल आज पूछा जा रहा है सुप्रिया, New York Times के इस आर्टिकल का हेडर है a global web of Chinese propaganda, एक वैश्विक जाल दुष्प्रचार का, और उसमें Newsclick का वो जिक्र करते हैं।
मैं
और Newsclick पर जब फरवरी 2021 में सरकार रेड करती है तो रणदीप सुरजेवाला से लेकर दिग्विजय सिंह और आपके ट्वीट का जिक्र कर रहे हैं anurag thakur कि आप उसके समर्थन में उठ खड़े हुए थे।
anurag thakur की साढ़े नौ साल से सरकार है ना, तफ्तीश करें। असलियत तो यह है कि बकलोली की बातें बोलना पार्लियामेंट में भाजपा के प्रवक्ताओं का, भाजपा के सांसदों का मानक बन चुका है। एक्सपंज हुए ना वो सेक्शंस जहां पर उन्होंने इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट का और राहुल जी का नाम लिया था। मैंने वो एक्सपंज पोर्शंस भी देखे हैं जो उन्होंने चीन के संबंध में राहुल जी का नाम लिया, जो उन्होंने इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट का नाम लिया, जिसमें स्वाति चतुर्वेदी और रोहिणी सिंह और अभिसार शर्मा शामिल, सबके नाम एक्सपंज हुए। उन्होंने रणदीप सुरजेवाला, मेरा और दिग्विजय सिंह जी का नाम लिया। ये क्या तरीके हैं लोगों के? आपके पास प्रूफ है तो आप आइए तफ्तीश करिए। संस्थाएं आपके हाथ में, आपकी कठपुतली बनी हुई है, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स सब। अरे आपने अपनी सारी संस्थाएं छोड़ दी हैं, उसके बाद भी आप किसी एक व्यक्ति को फंसा नहीं पा रहे। असलियत ये है, देखिए संदीप चौधरी जी, कि इनकी खिलाफत जो करेगा, जो इनसे चार कड़े सवाल कर लेगा, जो इनको आईना दिखाने का काम करेगा, उसको वो देशद्रोही डिक्लेयर कर देंगे। दस सेकंड में एक बात कह के अपनी बात खत्म करती हूं। कल रात तक New York Times, WSJ, Washington Post अंतरराष्ट्रीय साजिश का हिस्सा थे भारत के खिलाफ। आज ब्रह्म वाक्य बोलने लगे। यह सरकार का जो पाखंड है, ये जो सरकार का दोगलापन है, ये बंद हो जाना चाहिए। ये असलियत है इस सरकार की।
पर असलियत क्या यह भी नहीं है सुप्रिया?
मणिपुर मुद्दा है, सबसे ज्वलंत मुद्दा है।
सुप्रिया, क्या ये असलियत नहीं है?
आपके कुछ भी कहने से
डोकलाम हो रहा था 2017 में और चीनी दूतावास में मुलाकात करते पाए गए थे राहुल गांधी। सरकार ये आरोप लगा रही है, संसद में भी आरोप लगाया निशिकांत दुबे ने 2005 से 2014 के बीच Communist Party of China fund दे रही थी Congress पार्टी को, राजीव गांधी फाउंडेशन को।
आप आपने जिस व्यक्ति का जिक्र किया, सदन की गरिमा का सम्मान करती हूं, तो ऐसे व्यक्ति को सदन में रहने का नैतिक अधिकार नहीं है। वो व्यक्ति जिसकी खुद की डिग्री संशय में है वो बोल रहा है। ये कुछ तस्वीरें हैं, ये चीनी लोगों के साथ Bharatiya Janata Party की, सरकार की नहीं है। ये लोग तब सरकार का हिस्सा नहीं थे, चाहे वो जेपी नड्डा की मैंने तस्वीर दिखाई हो या अमित शाह की दिखाई हो या इनका ये डेलीगेशन दिखाया हो। ऐसे तमाम संबंध Bharatiya Janata Party के भी हैं, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे से संबंध रखती हैं। तो Bharatiya Janata Party के कह देने से ना हमें उनके राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट चाहिए, ना उनसे धर्म का सर्टिफिकेट चाहिए। Congress पार्टी ने चीन से लड़ाई करी है। Congress पार्टी के नेतृत्व में पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए हैं। आपने क्या किया है? आपने अपने पेट्रोलिंग पॉइंट को बफर जोन बना दिया और इस देश के प्रधानमंत्री ने चीन को क्लीन चिट दी है और कोर कमांडर की लेवल की टॉक्स में चीन आज भी प्रधानमंत्री की कोई घुसा हुआ नहीं को दिखाता है, दर्शाता है। इससे बड़ा दुर्भाग्य दूसरा क्या होगा। लेकिन मुद्दा मणिपुर है और उससे बरगलाने का, उससे ध्यान हटाने का जो भी स्वांग Bharatiya Janata Party रच रही है, हम वो होने नहीं देंगे। बात तो मणिपुर की होगी, बात बत्तीस लाख।
तो मुद्दा मणिपुर है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन।
इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।